नमस्कार किसान भाइयों, मैं शमशेर सिंह विरक आप सभी का स्वागत करता हूं FARMING GYAN चैनल में। धान की फसल में किसान भाइयों, इस समय आप लोगों को क्या करना होगा जिससे आने वाले कीट, रोग, फंगस बचा सकें। अगर धान की फसल इस समय किसी भी कीट या रोग या फंगस का हमला होता है तो हमारी धान की फसल है वो चौपट हो जाती है। तो आप लोग यह वीडियो के साथ बने रहें, मैं बेहतरीन पेस्टिसाइड बताने वाला हूँ। मात्र एक स्प्रे करनी होगी और कंट्रोल हो जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो मैं आप लोगों से अपील करता हूं कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके और पास वाली घंटी को प्रेस कर दें, जिससे ऐसे नॉलेज भरे आप लोगों को वीडियो खेती के बराबर मिलते रहें। तो जैसे कि किसान भाइयों, इस समय धान की फसल कहीं-कहीं पर गबोट की अवस्था में है तो कहीं बालियां निकलना शुरू भी हो गई हैं। जैसा कि हम सबको मालूम है कि पिछले वर्ष फ्लश स्मट यानी कंडवा रोग की काफ़ी समस्या आई थी, बहुत देखी गई थी। यह रोग धान की फसल में फूल की अवस्था में रुक रुक कर, जैसे कि बारिश का बदलना और बारिश का होना, मौसम का बदलना और आर्द्रता जब 90% से अधिक हो, इस समय उमस भी काफ़ी है, कई क्षेत्रों में गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, तो इस स्थिति में और भी उग्र हो जाता है। तो उस समय आपको नियंत्रण करना बहुत ही अत्यंत मुश्किल हो जाता है किसान भाइयों। इस रोग के बचाव के लिए जैसे ही धान की फसल लगभग 50% तक अगर बालियां आ जाएं तो उस अवस्था पे आप लोगों को क्या करना होगा, आप लोग नोट कर सकते हैं। एजॉक्सिस्ट्रोबिन प्लस डाइफोकोनाजोल, ये आपको मार्केट में एमिस्टार टॉप के नाम से मिलेगी या गुड़िवा सुपर के नाम से मिलेगी। इसकी जो डोज रहेगी 200 एम एल अथवा प्रोकोनाजोल टिल्ट के नाम से जो मार्केट में आती है, इसकी डोज रहेगी 200 एम एल और अथवा कॉपर ऑक्सीक्लोराइड ले रहे हैं तो इसकी डोज रहेगी 400 ग्राम प्रति एकड़ की दर से। और जो पानी की मात्रा रहेगी, घोल बनाना है, 150 लीटर पानी की आवश्यकता पड़ेगी। धान का तना छेदक स्टेम बोरर बहुत बड़ी समस्या आती है, लेकिन यही अगर गबोट अवस्था में सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कर देना चाहिए तो ये बिल्कुल रोकथाम हो जाती है। तो इसके लिए आप लोगों को जो स्प्रे करनी होगी, मैं आप लोगों को पेस्टिसाइड 3 से 4 बताने वाला हूँ। किसी एक पेस्टिसाइड का स्प्रे ही पर्याप्त होता है। तो पहले नंबर पे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ क्लोरेंट्रानिलीप्रोल प्लस लेवेंडा साइलोथ्रिन, ये मार्केट में आती है, एम्प्लीगो नाम से मिलेगी। इसकी डोज रहेगी 80 एम एल अथवा अगर आप फिफ्रोनिल ले रहे हैं तो रिजेंट या एकोथियोन नाम से मिलेगी और इसकी डोज रहेगी 250 एम एल या इमेमेक्टिन बेंजोट नाम से आती है या कोराजिन भी इसका स्प्रे कर सकते हैं। कोई एक दवा का स्प्रे करें और स्टेम बोरर से बिल्कुल नियंत्रण हो जाएगा। और लगभग सभी क्षेत्रों में धान की फसल पे जो होता है हरा फुदका यानी ग्रीन लीफ हॉपर की समस्या आती है। इसकी भी आक्रमण से धान की जो पत्तियां हैं हल्की पीली पड़ जाती हैं और इनका अगला सिरा नारंगी रंग का हो जाता है, जिससे पौधों की बढ़वार रुक जाती है। यह कीट धान की फसल में ट्रुंग्रो वायरस रोग का वाहक भी है। इसके प्रभावी नियंत्रण हेतु पाइमेट्रोजिन 50 परसेंट जो चेस के नाम से मार्केट में आती है 120 ग्राम डोज लगेगी अथवा डेनियोफ्यूरान 20 परसेंट ये ओसिन के नाम से मार्केट में आती है, इसकी डोज रहेगी 80 ग्राम प्रति एकड़ की दर से 150 लीटर पानी की आवश्यकता होगी किसान भाइयों। और कई जगह जैसे कि धान की फसल में बैक्टीरियल लीफ स्ट्रीक रोग से प्रभावित देखी गई है, जिससे पत्तियों की नसें जो होती हैं बीच में देखेंगे भूरे रंग की धारियां बन जाती हैं और इस रोग के नियंत्रण हेतु कॉपर ऑक्सीक्लोराइड प्लस कासुगामाइसिन 300 ग्राम अथवा कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 400 ग्राम और प्लस स्टेप्ट्रोसाइक्लिन 30 ग्राम प्रति एकड़ की दर से 150 लीटर पानी के साथ स्प्रे करें और बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। तो किसान भाइयों, जो मैंने आप लोगों को पेस्टिसाइड बताए हैं, बेहतरीन पेस्टिसाइड हैं, मात्र एक स्प्रे करनी होगी, क्योंकि किसान भाइयों बालियां निकलने की अवस्था में जब धान की फसल में स्प्रे या हम लोग चलते हैं तो काफ़ी नुकसान भी होता है। इसलिए किसान भाइयों, आप लोग अगर धान की फसल में किसी भी हमला होता है कीट या रोग या फंगस का, तो आप लोग किसी भी पेस्टिसाइड लेकर स्प्रे कर सकते हैं, जो मैंने आप लोगों को बताया है। कोई एक पेस्टिसाइड चुनना होगा। अगली जानकारी के साथ बहुत जल्द इसी चैनल पर हम हाजिर होंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आने वाले वीडियो भी मिस ना हो और बेहतरीन जानकारी के साथ हम आप लोगों को आगे देते रहें। धन्यवाद।